हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका के के ऑनलाइन एजुकेशन के इस प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, उम्मीद कर रहे हैं कि आप स्वास्थ्य में बहुत ही बेहतर महसूस कर रहे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों, आज अपनी तैयारी की श्रृंखला को हम आज और आगे बढ़ा रहे हैं और आज हम बात करने जा रहे हैं पर्यावरण की, Environment की। और हम वहीं से आज शुरू करेंगे जहां पे हमने Environment के अपने पिछले टॉपिक पर छोड़ा था और आज हम बात करने जा रहे हैं पॉल्यूशन, प्रदूषण की। तो दोस्तों, अपने पिछले टॉपिक में हमने पॉल्यूशन के विषय में हमने देखा था कि किस तरीके से एयर पॉल्यूशन क्या होता है, किस तरीके क्या क्या Causes हैं एयर पॉल्यूशन की, ये सारी बातें हमने कर ली थी। आज उसी श्रृंखला को हम और आगे बढ़ाएंगे और आज हम बात करेंगे Water Pollution की और Sound Pollution की। तो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका के के ऑनलाइन एजुकेशन के इस प्लेटफॉर्म पर। और दोस्तों, ऐसे इस प्लेटफॉर्म को पसंद करते रहिए और अपने साथियों को भी इससे जोड़ते रहिए। इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए, क्योंकि दोस्तों आप जैसा कि जानते ही हैं कि हम अपने इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से घर बैठे लोगों को एक प्रॉपर वे में नोट्स प्रोवाइड करवाने का प्रयास कर रहे हैं, जिससे एक रनिंग नोट्स बनाते हुए किसी भी एग्जाम के लिए एक बेहतरीन सी तैयारी की जा सके। तो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है के के ऑनलाइन एजुकेशन के इस प्लेटफॉर्म पर। आइए हम शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक। और आज हम पहले सबसे शुरू करने जा रहे हैं, जो टॉपिक हमारा होगा वो होगा Noise Pollution का, वो होगा Noise Pollution का। तो दोस्तों, शुरू करते हैं हम अपना आज का टॉपिक। दोस्तों, जैसा कि आप इस फिगर में देख रहे हैं, ये भाई साहब को, इन भाई साहब को आप देख ही रहे हैं, बहुत परेशान से हैं ये, ये काफ़ी परेशान हैं और इनकी परेशानी का कारण आप जान ही रहे हैं। इनकी परेशानी का, इनके घर के पास में ये लगा हुआ है एक तंबूरा, स्पीकर या जो भी कहना चाहें। लोग अपने घरों में तो भजन कीर्तन या जो भी आप कहना चाहें वो कर रहे हैं। हो सकता है कोई फंक्शन चल रहा हो, पार्टी चल रहा हो, लेकिन इन भाई साहब को तो तकलीफ़ हो रही है। यहाँ पर देखिए, यहाँ बसें चल रही हैं, गाड़ियाँ चल रही हैं, कार चल रही है, लोग लड़ाइयाँ कर रहे हैं, साउंड अलग आ रहा है और कुल मिलाकर ये भाई साहब परेशान से हो गए हैं, ये भाई साहब हो गए हैं परेशान से और इनके चेहरे से इनकी सारी परेशानी दिख रही है। तो आप समझ सकते हैं कि ये ध्वनि प्रदूषण कितना खतरनाक होता है। इनकी परेशानी ही बता रही है कि ध्वनि प्रदूषण कितना खतरनाक है। आप इनके चेहरे से समझ सकते हैं कि इनके अंदर कितनी चिड़चिड़ाहट आ गई है, इनके अंदर कितनी चिड़चिड़ाहट आ गई है। और यही चिड़चिड़ाहट धीरे-धीरे कन्वर्ट किस में हो जाएगी, थकावट में। और जब ये थकावट, जब ये थकावट और चिड़चिड़ाहट आपस में मिल जाएंगे तो मिल बैठेंगे दो यार और हो जाएगी बात किसकी, मानसिक असंतुलन की, मानसिक असंतुलन।
मानसिक असंतुलन की। और सिर दर्द होना, सिर दर्द होना, नींद ना आना, नींद ना आना, ये सारी समस्याएं भाई साहब को ग्रसित कर देंगी। तो एक Noise Pollution, एक Noise Pollution भाई साहब को कितना खतरनाक बीमारियों से ग्रसित कर दे रहा है, कितनी खतरनाक बीमारियां दे दे रहा है। और इन सब की जड़ है क्या? ये Noise Pollution. इतनी बीमारियों का जड़ यही Noise Pollution है। तो हम बात करते हैं इसी Noise Pollution की, हम बात करते हैं इसी Noise Pollution की। और अगर हम बात करें तो कितनी, कौन सी ध्वनि जो होती है, कौन सी ध्वनि जो होती है वो Noise Pollution में कंसीडर होगी, उसको हम देखेंगे। और अगर हम डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे जाते हैं, अलग अलग जगहों पे जाते हैं, कितने नॉइज़ हम सुन सकते हैं उसको हम देखेंगे, कितनी नॉइज़ हम सुन सकते हैं हम उसको देखेंगे। और साथ में हम बात देखेंगे कि किस तरीके से इसको अवॉइड किया जा सकता है, अगर अवॉइड कर सकते हैं तो किस तरीके से हम अवॉइड कर सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं इसी को हम किस तरीके से अवॉइड कर सकते हैं। और Noise Pollution को आपको डिफाइन करने में की ज़रूरत तो है नहीं, बस इसी तरीके से आप कर सकते हो डेसिबल के आधार पर कि कितनी तीव्रता से अधिक, डेसिबल की तीव्रता से अधिक होगा तो वो ध्वनि कही जाएगी कि ये हाँ, ये ध्वनि Sound Pollution में कंसीडर होगी। और जैसे क्या होता है, जब आप कोई म्यूज़िक वगैरह सुन रहे होते हैं तो नॉर्मल एक फ्रीक्वेंसी रहती है, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी आयाम उसका रहता है, उसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं होते हैं और आपके कानों को बहुत अच्छा भी लग रहा होता है। लेकिन इन भाई साहब को देखिए, इनकी फ्रीक्वेंसी आयाम लगातार परिवर्तित हो रहे हैं, ये लगातार परिवर्तित हो रहे हैं और भाई साहब के कान एकदम से बोलते जा रहे हैं। तो ध्वनि प्रदूषण में क्या होता है, ये जो एक स्मूथ सा रहता है, एक स्मूथ फ्रीक्वेंसी, स्मूथ आयाम रहता है, वो परिवर्तित हो रहता रहता है, वो कभी अप कभी डाउन, कभी अप कभी डाउन, ऐसे ही चलता रहता है। और अगर हम बात करते हैं ध्वनि प्रदूषण की, तो ध्वनि प्रदूषण में फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी और आवृत्ति और आयाम, ये दोनों ही क्या होते हैं, लगातार बदलते रहते हैं। अगर हम ध्वनि प्रदूषण और म्यूज़िक में का एक डिफरेंस अगर हम देखना चाहें तो यही है, एक नॉर्मल ध्वनि में और एक ध्वनि प्रदूषण में, कि फ्रीक्वेंसी या आयाम जो, जो होता है, फ्रीक्वेंसी और आयाम जो होते हैं, ये Sound Pollution में लगातार, Noise Pollution में लगातार बदलते रहते हैं, लगातार क्या होते हैं, बदलते रहते हैं। और इसको जो हम मेज़र करते हैं साउंड को, वो हम डेसिबल में मेज़र करते हैं, डेसिबल में मेज़र करते हैं। और अगर हम बात करें इस, जब ये कांटा 60 क्रॉस हो जाए, जब ये कांटा 60 क्रॉस हो जाए तो समझ लीजिए कि ध्वनि प्रदूषण शुरू हो गया है। तो ध्वनि प्रदूषण शुरू हो गया, आप मान लीजिए।
ध्वनि प्रदूषण की शुरुआत हो गई है। तो गाड़ी चलाइए तो भी साठ की एवरेज स्पीड बना के रखिए जिससे नॉर्मल चले, और साठ की स्पीड से कम सुनिए। साठ डीबी की स्पीड से, जो साठ डीबी की तीव्रता है उससे ध्वनि कम रहेगी तो वो नॉर्मल रहेगी। तो ध्वनि की तीव्रता की अगर हम बात करें, ध्वनि की तीव्रता की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो अगर हम ध्वनि की तीव्रता की बात करते हैं तो अगर 60 डीबी से ये अधिक है, अगर 60 डीबी से अधिक है ये, तो ये कंसीडर होता है किसमें, ये कंसीडर होता है ध्वनि प्रदूषण में। तो अगर आपसे कोई कहता है कि ध्वनि प्रदूषण आप किससे कहोगे, तो इस आधार पे आप क्या कह सकते हो। अगर आपसे कोई कहा जाए कि आप Sound Pollution को कैसे बताएंगे, तो Sound Pollution या ध्वनि प्रदूषण को अगर आपको बताना है, अगर आपको बताना है तो आप इसको डिफाइन कर सकते हैं कि एक तो इसकी आवाज़ जो होती है, इनकी आवाज़ों की आवृत्ति, इनकी फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति और आयाम, और आयाम लगातार बदलते रहते हैं, लगातार परिवर्तित होते रहते हैं, लगातार परिवर्तित होते रहते हैं, ठीक है, लगातार परिवर्तित होते रहते हैं। और उसके बाद में अगर हम बात करते हैं जैसे कि डीबी में इनकी तीव्रता के आधार पर अगर हम बोलें तो तीव्रता के आधार पर हम कहेंगे कि यदि ध्वनि की तीव्रता 60 डीबी से, यदि ध्वनि ध्वनि की तीव्रता 60 डीबी से अधिक है, से अधिक है तो ये ध्वनि प्रदूषण है, तो ये ध्वनि प्रदूषण है। तो इस तरीके से ये हमारा ध्वनि प्रदूषण है। और इसके कारण क्या-क्या हो सकता है, क्या-क्या बीमारियां हो सकती है, तो हमने पहले ही अपने स्लाइड में देखा था, पहले ही अपने पेज पे हमने देखा था कि इसकी वजह से थकावट की समस्या, थकावट की समस्या, चिड़चिड़ेपन की समस्या, चिड़चिड़ेपन की समस्या, मानसिक असंतुलन की समस्या, मानसिक असंतुलन की समस्या, नींद न आना, गुस्सा करना, ये सारी ये सिर दर्द होना, ये सारी बीमारियां इससे हो सकती हैं। कंसंट्रेशन कहीं नहीं बनेगा, तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं किससे, ध्वनि प्रदूषण से। और इसीलिए बहुत ज़्यादा हेडफोन वगैरह भी मत लगा के रखा करिए आप लोग। अगर एक लिमिट में लगाइए और लगाइए तो कभी उसको मतलब एक लिमिट से ज़्यादा उसकी साउंड को तेज़ मत रखिए, ठीक है। ईयर प्लग से ज़्यादा बेटर बल्कि होता है आपका हेडफोन। तो चलिए ठीक है। तो दोस्तों ये तो हो गया क्या कि Sound Pollution क्या होता है, किस तरीके से क्या इससे कॉज बीमारियां हो सकती हैं। अब हम अगर देखें तो अक्सर हम कई स्थानों पर जाते हैं, कभी हम व्यावसायिक क्षेत्र में चले जाते हैं, कभी हम किसी शांत क्षेत्र में जैसे हॉस्पिटल, स्कूल, इन सब जगहों पर चले जाते हैं, और कभी हम औद्योगिक क्षेत्रों में चले जाते हैं। तो इन स्थानों पर दिन और रात दिन और रात में एक अलग सीमा बनाई गई है, एक अलग सीमा बनाई गई है जिसके आधार पर हम ये तय करते हैं कि हाँ इतनी हम अगर सुन रहे हैं आवाज़ तो वो ठीक है, अदरवाइज़ वो ख़तरनाक हो जाएगी, अदरवाइज़ वो डेंजरस हो जाएगी। तो अगर आप औद्योगिक क्षेत्रों में क्या जाते हैं, अगर आप किसी औद्योगिक क्षेत्र में जाते हैं, किसी इंडस्ट्रियल एरिया में जाते हैं, तो वहाँ पे तो साउंड होगा ही, वो ज़्यादा होता है। तो किसी अगर आप इंडस्ट्रियल एरिया में अगर जाते हैं तो दिन में आप 75 डीबी और रात में चूंकि आवाज़ थोड़ी गूंजती है, तेज़ हो जाती है, तो 70 डीबी की रेंज होती है। ठीक, वहीं पे अगर आप किसी व्यावसायिक क्षेत्र, बिजनेस वाले क्षेत्र में चले जाते हैं, किसी व्यावसायिक क्षेत्र में अगर आप जाते हैं, किसी व्यावसायिक क्षेत्र में अगर आप जाते हैं तो ये कितना रहेगा, ये रहता है 65 डीबी, 65 डीबी और यहाँ पे कितना रहता है, ये रहता है 55 डीबी का रेंज। मतलब रात में ये 55 डीबी रहेगा और दिन में ये 65 डीबी रहेगा। और किसी रिहायशी क्षेत्र जहाँ पे लोग रहते हैं, निवास करते हैं नॉर्मली, वहाँ पे अगर आप चलते चले जाते हैं रिहायशी क्षेत्रों में, रिहायशी क्षेत्रों में अगर आप चले जाते हैं तो यहाँ पर आप पाते हैं कि दिन के समय में ये 55 डीबी होता है। दिन के समय में ये रेंज याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाते हैं, 55 डीबी और रात में 45 डीबी। और शांत क्षेत्र, जैसे हमने कहा, शांत क्षेत्र में क्या आ जाते हैं, जैसे हॉस्पिटल हो गया, स्कूल हो गया, गार्डन हो गया, ये सारी चीज़ें अगर हम बात करें तो यहाँ पर 50 डीबी दिन में, यहाँ पर 50 डीबी दिन में और रात में जो होता है वो होता है 40 डीबी, वो होता है 40 डीबी। और अगर जैसे पत्तियाँ जब सरसराहट होता है पत्तियों में, जब पत्तियों में सरसराहट होती है, होती है ना, अक्सर आपने सुना होगा, तो इनके अगर हम सरसराहट की अगर हम बात करें और इनके डीबी की अगर हम बात करते हैं तो ये जो होता है 20 टू 30 डीबी के अराउंड होता है। कितना होता है? 20 डीबी से 30 डीबी के अराउंड रहता है। ठीक है, तो ये हमारे हो जाते हैं किस तरीके से हम इनको डिफाइन करते हैं अलग-अलग एरियाज़ में। ठीक, अब अगर हम बात करें कि इनको दूर कैसे करना है, अगर हम बात करें कि इनको दूर कैसे करना है, how to prevent noise pollution, तो इसका बहुत ही सिंपल सा तरीका है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है, पेड़ पौधे लगाइए। एक तो आप जो सरकारी के नियम वगैरह हैं उनको तो आप करिए ही करिए, सरकार के जो नियम वगैरह हैं उसको फॉलो करिए, ज़्यादा ज़्यादा नॉइस कम से कम सुनिए। और उसके अलावा आप क्या करें, पेड़ पौधों को बढ़ाएं। पेड़ पौधों को बढ़ाने से क्या होता है, जब सड़कों के किनारे पेड़ पौधे लगेंगे, जब सड़कों के किनारे पेड़ पौधे ढेर सारे आप लगाएंगे तो इनको कहते हैं ग्रीन बेल्ट।
क्या कहते हैं? ग्रीन बेल्ट। और इसी को कहते हैं मफलर। मफलर से आप किसी और को मत समझिएगा, आप जानते ही हैं मफलर को, ठीक है। तो ग्रीन मफलर भी इसको कहते हैं। तो अगर अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ग्रीन मफलर का संबंध किससे है, ग्रीन मफलर का संबंध किससे है, तो ग्रीन मफलर का संबंध जो होता है वो Noise Pollution को कम करने से होता है, Noise Pollution को कम करने से होता है। और इसमें क्या करते हैं, सड़कों के किनारे वृक्ष लगाए जाते हैं, दोनों किन, हर किनारों पर, सड़कों पर ढेर सारे वृक्ष लगा दिए जाते हैं किनारों पर। उससे क्या होता है, ये साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं। क्या करते हैं, साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक। तो इस तरीके से ये हमारी Sound Pollution के विषय में कुछ बातें हो जाती हैं। अब एक अगली जो समस्या आती है पोल्यूशन की, हमने दो, दो मेजर देखे अभी, एक हमने एयर देख लिया, हमने एक एयर देखा, एयर पोल्यूशन, ठीक है। और दूसरा जो हमारा है वो कौन सा है, Sound Pollution, इसको भी हमने देख लिया। अब एक बहुत खतरनाक पोल्यूशन जो है वो है Water Pollution. Water Pollution भी बहुत खतरनाक है। तो Water Pollution की अगर हम बात करते हैं कैसे, ठीक है, तो Water Pollution भी हम देखते हैं कैसे क्या होता है। तो दोस्तों, हमने जब अपने पहले पार्ट में पोल्यूशन के डिफाइन किया था, हमने देखा था कि किस तरीके से जब कोई प्राकृतिक, कोई फैक्टर ऐसा होता है, कोई कॉज ऐसा होता है जो किसी भी स्थान के, किसी भी प्राकृतिक स्थान के गुणों में ऐसा परिवर्तन कर दे, प्रॉपर्टीज़ में ऐसा परिवर्तन कर देता है कि उसका इम्पैक्ट जो होता है, उसका इम्पैक्ट जो होता है वो सजीवों के लिए निगेटिव होता है, तो उसको हम प्रदूषण कहते हैं। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पे हम जल की बात कर रहे हैं, तो आप समझ लीजिए कि ये जल की अविरल धारा बह रही है और इसमें कोई polluttant ऐसा आ जाए, कोई polluttant ऐसा आ जाए जो इस जल की प्राकृतिक गुणों, नेचुरल प्रॉपर्टीज़ जो इसकी हैं, प्राकृतिक गुण जो हैं इसको, नेचुरल प्रॉपर्टीज़ जो इसकी हैं, उनको क्या कर दे, बदल दे, परिवर्तित कर दे। और ये परिवर्तन कैसा हो, मानव के लिए या अन्य प्रकार के जीवों के लिए हानिकारक हो, सजीवों के लिए हानिकारक हो, सजीवों के लिए हानिकारक हो, तो ये क्या होगा, तो यह क्या होगा, यह जल प्रदूषण होगा, जल प्रदूषण होगा। और ये भाई साहब जो polluttant कर रहे थे, ये, ये कौन से polluttant, Water Pollutant कहले, कहला दिए जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये हम कह सकते हैं कि Water Pollution इस तरीके से होता है, Water Pollution को इस तरीके से डिफाइन किया जा सकता है। अब अगली बात समझ में आती है कि भाई ये Water Pollution होता कैसे है, Water Pollution होता कैसे है? तो भाई साहब Water Pollution जो होता है इसके लिए जिम्मेदार हम और आप ही हैं। वाटर प्रदूषण के, जल प्रदूषण के जिम्मेदार कौन है? हम और आप। हम और आप कैसे हैं वो देखते हैं, हम और आप कैसे हैं वो हम देखते हैं। तो देखिए हम और आप ऐसे हैं कि देखिए यहाँ से वो हमारा water, water waste water treatment plant है, यहाँ से सीधे चला आ रहा है पानी, यहाँ से सीधे पानी चला आ रहा है नदियों में। ये हमारी फैक्ट्री है, चला आ रहा है पानी। ये आपके सड़क हैं, यहाँ से पानी चला आ रहा है, ठीक है। ये गांवों के घर हैं, यहाँ से पानी चला आ रहा है। ये आपके देखिए ये इस तरीके के सोर्स हैं कई सारे, क्रॉप लैंड वगैरह, यहाँ से पानी चला आ रहा है। तो सब अल्टीमेटली क्या कर रहे हैं, सब Wastewater ये क्या कर रहे हैं, ये Wastewater इस जलधारा को, ये वेस्ट जो आ रहे हैं, ये वेस्ट जो आ रहा है Water Pollution, इसमें जो pollutants हैं इस Wastewater में, वो क्या करेंगे, इस जलधारा को पॉल्यूटेड, पॉल्यूटेड ही तो करेंगे, ये जल प्रदूषण ही तो फैलाएंगे ना। तो इसी कारण से कहीं ना कहीं हम और आप ही रिस्पॉन्सिबल हैं इसके जल प्रदूषण के। अब इनको अगर हम सोर्स के आधार पर बोलें, सोर्स के आधार पर अगर हम कहें तो सोर्स के आधार पर इनको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। एक होता है पॉइंट, एक होता है पॉइंट, और दूसरा क्या होता है, नॉन पॉइंट या डिफ्यूज्ड कह दीजिए, डिफ्यूज्ड या नॉन पॉइंट। इसको आप कह सकते हैं बिंदु स्रोत, पुरानी फिल्मों में एक बिंदु भी हुआ करती थी। और ये है गैर बिंदु, गैर बिंदु कह दीजिए या विसरित स्रोत कह दीजिए या विसरित स्रोत कह दीजिए। अब अगला प्रश्न आता है कि ये पॉइंट सोर्स या बिंदु स्रोत या डिफ्यूज स्रोत या विसरित स्रोत क्या होता है। तो इसका जो आंसर है वो इसी फिगर में छुपा हुआ है, वो इसी फिगर में छुपा हुआ है। ये देखिए, ये दिख रहा है आपको और ये दिख रहा है, यही इसके आंसर हैं। आप इनमें देखिए, यहाँ पे आपको एग्जैक्ट पता चल रहा है, ये आपको एग्जैक्ट मालूम है कि हाँ ये वाटर शेड से ट्रीटमेंट प्लांट से आ गया, Wastewater treatment plant जो है वहाँ से ये वेस्ट होके निकल के आ गया, और ये फैक्ट्री से हमारा आ रहा है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम कहें इस तरीके से कि जहाँ पर हमको एग्जैक्ट मालूम हो, एग्जैक्ट पता हो कि यहाँ से हमारा सोर्स है, तो वो हमारा पॉइंट सोर्स हो जाता है, ठीक है। मतलब हमको पता है कि pollutants कहाँ से आ रहा है और इसको हम पॉइंट सोर्स कहते हैं। लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर में आ जाइए, ये नॉन पॉइंट वाले में यहाँ से भी आ रहा है, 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 तो मल्टीपल सोर्स हो गए इसमें। यहाँ पे क्या है, मल्टीपल सोर्स हो गए। और हो सकता है मान लीजिए यहाँ से जो आ रहा है उतना pollutants ना फैला रहा हो, यहाँ से जो आ रहा है ये ना फैला रहा हो, इसमें से कौन सा एक्चुअल में हमें फैला रहा है उसको हम बहुत आसानी से नहीं पता लगा सकते हैं। यदि हमको इसको कंट्रोल करना हो इस पोल्यूशन को, यदि इस प्रदूषण को हमको नियंत्रित करना हो तो यहाँ से तो हम डायरेक्ट कर सकते हैं, भाई हमको सिंगल सोर्स से मालूम है यहीं से आ रहा है, बट अगर हम यहाँ पे करना चाहें तो हमको हर जगह जितने मल्टीपल सोर्सेज से आ रहे हैं उनको हमको देखना होगा और इनको कंट्रोल करना काफ़ी टफ हो जाता है। तो इस तरीके से हम क्या देखते हैं कि हमारा जो पॉइंट सोर्स होता है, पॉइंट सोर्स में क्या होता है, हमें एग्जैक्ट पता होता है, एग्जैक्ट मालूम होता है कि हमारा कहाँ से आ रहा है। ठीक है, हमको पता, हमें पता है होता है कि polluttant कहाँ से आ रहा है, कहाँ से आ रहा। ठीक है, बट वहीं पे अगर हम डिफ्यूज्ड की जब हम बात करते हैं, विसरित की जब हम बात करते हैं, जब हम डिफ्यूज्ड की बात करते हैं तो ये किसी निश्चित स्थान से नहीं प्रवेश कर रहा, किसी निश्चित स्थान से नहीं प्रवेश कर रहा, बल्कि कई स्थानों से आ रहा है, कई स्थानों से आ रहा है, कई स्थानों से आ रहा है। और कई स्थान हमने देख लिए कहाँ कहाँ से इस तरीके से। तो हम इस तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारे पॉइंट सोर्स हैं और ये डिफ्यूज सोर्स हैं, ये हमारे दोनों क्या हैं, जल प्रदूषण के कारक हैं, इनसे हमारा जल प्रदूषण फैलता है। ठीक है, यही नदियों का जल फिर अलग-अलग स्थानों पर जाता है, फिर हमको पहुंचता है, तो हम जानते हैं कि किस तरह की बीमारियां फिर फैल जाती हैं। तो ठीक है, चलिए अब ये तो हमारा हो गया कि हमारा पॉइंट सोर्सेस क्या हैं जल प्रदूषण की। उसके बाद एक अक्सर आपने टर्म सुना होगा सुपोषण का, एक टर्म आप सुनते हैं सुपोषण, या इसको अंग्रेजी में कहा जाता है eutrophication. ठीक है, इसको क्या होता है हम थोड़ा सा देखते हैं, इसको हम थोड़ा सा देखते हैं। देखिए अक्सर क्या जैसे होता है, अक्सर क्या होता है कि मान लीजिए ये आपका है कोई स्थान जहाँ पे भरा हुआ है जल, जहाँ पर भरा हुआ है जल, जल भरा हुआ है, और जब ये जल भरा हुआ है तो इनमें कई बार आ जाती है नाइट्रेट, नाइट्रेट हो गया या फॉस्फेट आ गया, ये इसमें बहुत आ जाते हैं कई बार क्या होता है। ठीक है, तो जब ये जल स्रोत में क्या होता है, ये नाइट्रेट और फॉस्फेट अगर काफ़ी मात्रा में आ जाते हैं, इनका मात्रा बढ़ जाता है, इनकी मात्रा जो होती है इंक्रीज़ कर जाती है, तो इसी को क्या कहते हैं, eutrophication, eutrophication या फिर सुपोषण कहते हैं। इसी को eutrophication या सुपोषण कहा जाता है। और अक्सर घरों के पानी से, खेतों में जो यूरिया होता है घरों के पानी से, ठीक है, या जो खेतों में यूरिया वगैरह यूज़ होता है, जब वो डालते हैं हम उनको, तो इस उससे भी नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस वगैरह की अधिकता होने, होने लगती है उनसे, और उर्वरक उद्योग जो हैं हमारे, उनसे भी ये रिलीज़ होता है और जल स्रोतों तक पहुंचता है, जल स्रोतों तक पहुंचता है और उसमें नाइट्रोजन और फॉस्फेट, नाइट्रेट और फॉस्फेट की मात्रा बढ़ जाती है, नाइट्रेट और फॉस्फेट की मात्रा बढ़ जाती है और इससे क्या होता है, सुपोषण होता है। ठीक है, तो अगर हम जैसे हम कहें तो ये जैसे आप इस फिगर में भी देख सकते हैं क्या होता है, नाइट्रोजन और फास्फोरस जब इंक्रीज हो जाते हैं, नाइट्रेट और फास्फेट, तो ये हमारा कहलाता क्या है, ये हमारा कहलाता है सुपोषण या eutrophication. ठीक है, तो अब इससे होता क्या है, हमको ये देखना है, इससे होता क्या है। तो देखिए इससे क्या होता है, सुपोषण के कारण जो शैवाल होते हैं, एल्गाई होते हैं, शैवाल या एल्गाई जो भी कहना चाहें, एल्गल ब्लूम कह लीजिए, ये जो होते हैं इनकी मात्रा में बहुत ज़्यादा हो जाती है क्या, वृद्धि, इनकी मात्रा में, इनकी क्वांटिटी में इंक्रीज हो जाता है। These nutrient causes increase in phytoplankton, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है इसी को। ठीक है, इनसे हो जाता है, इनकी मात्रा में वृद्धि हो जाती है। अब जब इनकी मात्रा में हो गई वृद्धि, तो भाई इनको भी तो ऑक्सीजन चाहिए, इनको भी तो ऑक्सीजन चाहिए, और ये ऑक्सीजन कहाँ से पाएंगे, इसी जल से ही तो पाएंगे। ये जो जल है, जल स्रोत है, यहीं से तो लेंगे। ये भाई साहब लोग क्या करते हैं, इसका जल लेना शुरू कर देते हैं, इनका जल लेना शुरू कर देते हैं। तो अब ये तो लेने लगे हैं, तो धीरे धीरे अगर हम इनका शैवाल अगर इंक्रीज़ कर गए हैं, शैवाल अगर इंक्रीज़ कर गए हैं, तो ये ऑक्सीजन ज़्यादा कंज्यूम करने लगे हैं, तो जल में जो ऑक्सीजन की मात्रा है वो धीरे धीरे क्या होने लगेगी, डिक्रीज़ करने लगेगी। तो जो जलीय जीव हैं, जलीय जीव विभिन्न प्रकार के हैं, वो क्या होंगे, वो धीरे धीरे भैया उनको ऑक्सीजन क्वांटिटी कम मिलनी शुरू हो जाएगी। जब उनको जलीय जीवों को ऑक्सीजन क्वांटिटी कम मिलनी शुरू हो जाएगी तो कितने दिन बेचारे जिंदा रहेंगे, ठीक, धीरे धीरे समाप्त हो ही जाएंगे, धीरे धीरे समाप्त हो ही जाएंगे। तो इस तरीके से क्या होता है कि ये सुपोषण जो हमारा, सुपोषण के कारण हमारा ये जल, जलीय जीव होते हैं उनको नुकसान पहुंचता है। तो इस तरीके से, और कई बार ये शैवाल जो होते हैं वो कई प्रकार के हानिकारक पदार्थ भी स्रावित करते हैं, कई प्रकार के हानिकारक पदार्थ भी स्रावित करते हैं। ठीक है, और इससे क्या होता है, इस घटना को जो कहते हैं हानि, हानिकारक शैवाल प्रस्फुटन की घटना कहते हैं, harmful algal bloom, harmful algal bloom या हानिकारक शैवाल प्रस्फुटन की घटना कहते हैं। ठीक है, तो ये तो हमारा हो गया कि जल प्रदूषण वगैरह। ठीक, अब अगला प्रश्न जो उठता है हमें कि हम इस जल प्रदूषण को मेज़र कैसे करें। जो हमारा Water Pollution है, क्या है Water Pollution, इसको हम मेज़र कैसे करें, हमारा अगला प्रश्न ये उठता है। ठीक, तो इसके लिए है do BOD यस, BOD कहिए, वर्ड क्या है, BOD और COD। अब ये डू BOD COD क्या है देखते हैं हम। इनको आप कहते हैं डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन। क्या कहते हैं? डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन, घुली हुई ऑक्सीजन, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन, ठीक है। और ये हमारे होते हैं बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, जैविक ऑक्सीजन मांग, जैविक ऑक्सीजन मांग, biological oxygen demand, oxygen demand, ठीक है। चलिए ये भी हो गया। अब हमारा आता है अगला COD, वो क्या है? Chemical oxygen demand, chemical oxygen demand, रासायनिक ऑक्सीजन मांग, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर में क्या-क्या चीज़ें हैं, इनके अंदर में क्या-क्या चीज़ें हैं हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए जैसे जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है, नाम से ही हमें पता चल रहा है, इसमें क्या करते हैं, घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा देखते हैं। क्या देखते हैं? जो घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा होती है उसको देखते हैं, इसको देखा जाता है। चलिए ठीक है, देखते हैं अब कैसे पता लगाते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि अगर आपका एक लीटर पानी है, कितना? वन लीटर पानी है, एक लीटर पानी है, तो हम देखते हैं कि इस एक लीटर पानी में कितनी ऑक्सीजन की मात्रा घुली हुई है, कितनी ऑक्सीजन की मात्रा घुली हुई है, ठीक है। एक लीटर जल में कितना ऑक्सीजन घुला हुआ है हम इसको देखते हैं और इसी आधार पे हम बताते हैं कि ये वाटर पॉल्यूट, पॉल्यूटेड है या नहीं है। तो देखिए कैसे, यदि, यदि इस डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की मात्रा, यदि इस डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की मात्रा 8 मिलीग्राम पर लीटर, 8 मिलीग्राम पर लीटर से ज़्यादा हो, से ज़्यादा हो, तो हम कहेंगे कि ये शुद्ध जल है, तो ये शुद्ध जल है। बट अगर ये इससे कम है, इससे कम है, तो हम कहेंगे कि ये अशुद्ध जल है। कैसे कहेंगे बताइए, इससे थोड़ा सा आप अपना माइंड लिख देखिए। अगर ये ज़्यादा आ रहा है इससे, तो इसका मतलब है कि वाटर में क-, ऑक्सीजन उतना मेंटेन है, मतलब उसमें जो प्रदूषक वगैरह हैं, जो बैक्टीरिया वगैरह हैं, वो उसने नहीं है जो उसको कंज्यूम कर सकें, मतलब इसीलिए क्वांटिटी अच्छी बनी हुई है ऑक्सीजन की। तो अगर ये है ऑक्सीजन की क्वांटिटी बनी हुई है तो वो शुद्ध है, बट अगर उसमें बैक्टीरिया या फिर कुछ और कह लीजिए जो पॉल्यूटेंट होंगे, वाटर पॉल्यूटेंट, अगर वो उसमें है तो इस ऑक्सीजन को कंज्यूम करेंगे तो ऑक्सीजन की मात्रा घटेगी। तो ऑक्सीजन की मात्रा अगर घट रही है तो वो अशुद्ध जल में कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। और अगर ये मात्रा घटते हुए फोर एम जी पर लीटर से और अधिक नीचे चली जाए, तब हम कहेंगे कि ये, ये बिल्कुल ही प्रदूषित जल हो चुका है, अत्यधिक प्रदूषित जल हो चुका है।
ठीक है। दूसरा हमारा जो होता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, उसको भी देखते हैं हम। क्या देखते हैं? BOD को। देखिए इसमें भी क्या करते हैं, जैसे एक लीटर हमने पानी लिया, एक लीटर हमने वाटर लिया, पानी लिया, जल लिया, और उसको पाँच दिनों तक, फाइव डेज तक हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन सप्लाई करते हैं, ऑक्सीजन की हम सप्लाई करते रहते हैं उसको, ठीक है। और जब उसमें ऑक्सीजन की सप्लाई हम करेंगे तो उसमें क्या होगा, सूक्ष्म जीव तो जल में पनपेंगे ही, सूक्ष्म जीव माइक्रो ऑर्गेनिज्म तो उसमें पनपेंगे, ठीक है। तो अगर हम कहें कि ये सूक्ष्म जीव इसमें जो पनप रहे हैं उनकी हम बात करते हैं, अगर अगर ये ज़्यादा जीव हैं, अगर ज़्यादा जीव पनप रहे हैं, अगर ज़्यादा जीव पनप रहे हैं तो वो ज़्यादा ऑक्सीजन की डिमांड करेंगे। जो ज़्यादा जीव पनप रहे हैं तो वो क्या करेंगे, ज़्यादा ऑक्सीजन की डिमांड करेंगे, ठीक। और अगर अगर कम जीव पनप रहे हैं, अगर कम जीव पनप रहे हैं तो वो क्या कहेंगे, ठीक है, अगर कम जीव पनप रहे हैं तो वो कम ऑक्सीजन की डिमांड होगी, कम ऑक्सीजन की डिमांड होगी। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, जो ऑक्सीजन की डिमांड है, ऑक्सीजन की डिमांड कितनी पड़ रही है उस आधार पर हम देखते हैं कि कितना हमारा, कितना ऑक्सीजन पड़ रहा है, ज़रूरत आवश्यकता कितनी पड़ रही है, उस आधार पे हम देखते हैं कि हमारा जल प्रदूषित है या नहीं है। अगर हमको ज़्यादा ऑक्सीजन की डिमांड पड़ जा रही है, इसका मतलब है कि उसमें ज़्यादा जीव आ चुके हैं और इस वजह से वो ज़्यादा प्रदूषित है। और अगर हमको कम ऑक्सीजन की डिमांड पड़ रही है तो मतलब उसमें जीव उतने ज़्यादा नहीं हैं और जल वो शुद्ध है। तो इसमें जो रेंज बनाई जाती है वो ये होती है कि अगर थ्री एम जी पर लीटर के हिसाब से से कम है अगर, तो हम माना जाते हैं, माना जाता है कि ये जल शुद्ध है, जल शुद्ध है, ठीक है, और पीने योग्य है ये। वहीं पे अगर इसकी रेंज अगर थ्री से सिक्स हो जाए तो इसको हम मानते हैं कि पीने योग्य नहीं है, लेकिन घरेलू यूज़ पर्पस के लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं। किस पर्पस के लिए? घरेलू पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर ये वैल्यू सिक्स से ऊपर हो जाए, यदि वैल्यू ये सिक्स से ऊपर हो जाए, तब आप कह दीजिए कि भैया ये पॉल्यू जल प्रदूषित हो चुका है पूरी तरीके से और अब ये यूज़ लायक नहीं है, अब ये जल प्रदूषित हो चुका है और यूज़ लायक नहीं है ये। और अगर आप देखेंगे हमारे कानपुर से, जब आप कानपुर से प्रयागराज जाते हैं, कहाँ पे? कानपुर से प्रयागराज, तो इसकी मात्रा आप कितना पाते हैं जानते हैं? आप इसकी मात्रा पाते हैं लगभग एट, आप इसकी मात्रा एट एम जी के अराउंड पाते हैं, ठीक है। तो सोचिए आप कितना पोल्यूशन है इस जल में। और उसके बाद में यदि आप यहीं पे दिल्ली में यमुना को देखते हैं, जब आप दिल्ली में यमुना को देखते हैं तो यहाँ भी कोई बहुत अच्छी सिचुएशन नहीं है, यहाँ भी अप्रॉक्सीमेट सेवन पॉइंट फाइव के आसपास ये वैल्यू देखने को मिलती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये हमारा प्रदूषण इस तरीके से इसमें पता चलता है। थर्ड हमारा आता है COD, chemical oxygen demand. तो इसमें क्या होता है, जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं ये क्या करते हैं, जो वाटर में, जो जल में जो प्रदूषक वगैरह होते हैं, जो प्रदूषक वगैरह होते हैं उनको डिग्रेड, उनको अपघटित कर देते हैं या डिग्रेड कर देते हैं, जो भी कहना चाहिए। तो जैव निम्नीकारक, अजैव निम्नीकारक, इस तरीके की चीज़ें होती हैं। तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करते हैं, वाटर में केमिकली, केमिकली क्या होता है, जो पोल्यूटेंट होता है उनका जो अपघटन होता है, जो उनका कह सकते हैं डिग्रेडेशन होता है, जो जैव निम्नीकारक अजैव निम्नीकारक इनका अपघटन करते हैं, उस आधार पर हम प्रदूषण का पता लगाते हैं जल में। और जैसे इसका एग्जांपल होता है K two C R two O seven, इसके लिए यूज़ किया जाता है। तो ये हमारा C O D method, C O D method में ही ये हमारा होता है, ठीक। इसके बाद एक हमारा आता है कहानी, जैसे हमने देखा था वायु प्रदूषण के केस में कि एक जल जैव सूचक होता है, जैसे हमने वायु प्रदूषण के केस में जैव सूचक देखा था, यहाँ भी जैव सूचक होता है, ठीक है। यहाँ पर जो जैव सूचक है वो है इकोलाई, ठीक है, ये यहाँ पे जैव सूचक ही कार्य करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये जब इनकी मात्रा इस, ये क्या शो करते हैं, जब इनकी इनकी क्वांटिटी जो होती है ये शो करती है कि हमारा जल कैसा है, प्रदूषित हो चुका है क्या। जैसे कि अगर हम भारत में बात करें तो जो भारत में दामोदर नदी के का क्षेत्र है, जो दामोदर नदी का क्षेत्र है उसको एक तरह से जैविक मरुस्थल कहा जाता है, उसको जैविक मरुस्थल कहा जाता है, क्योंकि छोटा यहाँ के जो क्षेत्र हैं अक्सर यहाँ के जो जीव वगैरह हैं, यहाँ के जो जीव वगैरह हैं वो ऑलमोस्ट जो आसपास की फैक्ट्रियाँ हैं छोटे नागपुर पठार के साइड में या कोलकाता के साइड से, यहाँ से फैक्ट्रियों से जो गंदा गंदा पानी आता था यहाँ के जीवों को ऑलमोस्ट इसने समाप्त कर दिया है, इसीलिए इनको जैविक मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों ये हमारा इस पार्ट में हो गया पूरा कितना एयर पोल्यूशन, और एयर पोल्यूशन हमने पहले ही कर लिया था, हमारा Water Pollution भी हो गया और हमारा हो गया क्या Sound Pollution भी। अब हम इसमें दो चीज़ें और देखेंगे, green house gas effect, green house gas effect और या और साथ में हम देखेंगे जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग है, जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग है, इनको हम अपने नेक्स्ट पार्ट में कंसीडर करेंगे। आज के लिए इतना ही कर रहे हैं, थैंक यू. उम्मीद कर रहे हैं कि आपको ये पार्ट पसंद आया होगा। ऐसे ही पसंद करते रहिए और लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, अपने दोस्तों को भी जोड़िए साथ में और इस प्रयास को दूर दूर तक पहुंचाइए, जिससे घर बैठे विद्यार्थियों को, तैयारी करने वाले लर्नर्स को एक ऐसा एटमॉस्फेयर मिल सके, एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल सके जहां पे वो बिना कुछ खर्च किए अपनी तैयारियों को नई ऊंचाइयों तक पहुंचा पहुंचा सकें। तो दोस्तों फिर से थैंक यू और देखने के लिए धन्यवाद।